हाय फ्रेंड्स, मैं आज शेयर करने जा रहे हैं क्रिस्पी noodles popcorn. Noodles के बहुत सारे recipe आपने खाए होंगे। एक बार इस तरीके से बनी हुई noodles popcorn को बना के देखिए। घर के हर एक मेंबर मज़े ले लेकर खाएँगे। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए और अपने फ्रेंड्स और फैमिली मेंबर के साथ ज़रूर शेयर कीजिए। तो आइए फ्रेंड, देर ना करते हुए recipe देख लेते हैं। पैन के अंदर ऐड कर देंगे एक ग्लास पानी। गैस के फ्लेम को हाई पर रखते हुए पानी के अंदर बॉयल आने देंगे। पानी के अंदर बॉयल आ चुके हैं। अब ऐड कर देंगे एक पीस Yippee noodles. Noodles को हल्का सॉफ्ट होने देंगे। Noodles हल्का सॉफ्ट हो गए हैं। अब ऐड कर देंगे Yippee taste maker. Taste maker के साथ साथ ऐड कर देंगे थोड़ा सा चिली फ्लेक्स। अपने टेस्ट के हिसाब से चिली फ्लेक्स को ऐड कर लीजिए। पानी के साथ noodles और मसाले को मिक्स करते हुए तब तक पकाएँगे जब तक noodles में से सारे पानी जो है वो सूख ना जाए। Noodles में से सारे पानी जो है सूख चुके हैं। अब गैस के फ्लेम को बंद कर देंगे। गैस के फ्लेम को बंद कर दिए हैं। अब noodles को पूरी तरीके से ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। एक बाउल के अंदर ऐड कर देंगे फाइव टेबल स्पून कॉर्नफ्लावर। दो चुटकी के जितना ऐड कर देंगे नमक। नमक के साथ साथ ऐड कर देंगे तीन चुटकी के जितना दरदरा सा पिसा हुआ काली मिर्च। कॉर्नफ्लावर के साथ नमक और काली मिर्च को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। कॉर्नफ्लावर के साथ नमक और काली मिर्च का पाउडर अच्छे से मिक्स्ड हो चुके हैं। अब दो से तीन टेबलस्पून के जितना पानी डाल के एक बैटर बना लेंगे। बैटर को बहुत ज़्यादा पतला ना बनाएं। मैंने बैटर बनाने के लिए तीन टेबलस्पून के जितना पानी ऐड किए हैं। बैटर बन के रेडी हो चुके हैं। बैटर के थिकनेस देखिए इस तरीके का होनी चाहिए। Noodles पूरी तरीके से ठंडा हो चुके हैं। अब सारे noodles को ऐड कर देंगे बैटर के अंदर।
बैटर के साथ noodles को अच्छे से मिक्स कर लेंगे, जिससे कि बैटर जो है noodles के अंदर तक अच्छे से चला जाए। बैटर के साथ noodles जो है अच्छे से मिक्स्ड हो चुके हैं। अब मिक्सर में से थोड़ा सा पोर्शन हाथों में लेके राउंड शेप देंगे। अब मिक्सर में से थोड़ा थोड़ा पोर्शन हाथों में लेकर डाल देंगे गरम तेल के अंदर। गैस के फ्लेम को मीडियम पर रखते हुए noodles popcorn को फ्राई होने देंगे। noodles को इस तरीके से उलट पलट करते हुए गोल्डन ब्राउन कलर आने तक फ्राई होने देंगे। Noodles popcorn के कलर देखिए गोल्डन ब्राउन हो चुके हैं। अब सारे noodles popcorn को कढ़ाई से बाहर निकाल लेंगे। एकदम क्रिस्पी करारी noodles popcorn बन के रेडी हो चुके हैं। इस तरीके से सारे noodles popcorn को बना के रेडी कर लेंगे। गर्मा गर्म चाय या फिर कॉफ़ी के साथ बहुत ही बढ़िया लगते हैं खाने में। आप इस popcorn को बच्चे के टिफ़िन बॉक्स में या फिर ऑफिस जाते टाइम पैक करके भी ले जा सकते हैं। सारे noodles popcorn बन के रेडी हो चुके हैं। मैंने noodles popcorn को टोमेटो केचप के साथ सर्व किए हैं। आप चाहें तो ग्रीन चटनी के साथ भी सर्व कर सकते हैं या फिर चाय कॉफ़ी के साथ भी सर्व कर सकते हैं। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए और अपने फ्रेंड्स और फैमिली मेम्बर के साथ ज़रूर शेयर कीजिए। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।